तो तस्वीर में आप देख सकते हैं किस तरीके से ग्रीस से बेटे का शव जो है वो करनाल पहुंच चुका है कई महीनों के बाद ग्रीस से बेटे का शव पहुंचा है कमाने खाने के लिए बेटा ग्रीस गया था ता कि परिवार की आर्थिक जो स्थीती है उसमें सुधार के जासा है कि लेकिन उसे क्या पाता था कि उसकी डड़ बोडी जो है वो यहां पर पहुंची कि और आप देख सकते हैं किस तरीके से शव जो है नोजवान का गरीज के जंगलों से करनाल पहुंच चुका है परिवार ने गंबीर आरोप परिवार के लोगों पर पिछले दिनों किया था और पर्रसासन के अस्वासन के बाद इधर ना खटम किया था और आज आप सकते हैं कई महीनों के बाद बेटें की जो डेड़ बोडी है वो करनाल पहुंच चुकी है परिवार के लोगों का रो में सुधार लाने के लिए ग्रीश गया था लेकिन उसे क्या पता था कि उसकी जो लासा वो उसके घर पहुंचीगी आप देख सकते हैं किस तरीके से मोत के कई महिलों के बाद नोजवान युवक का जो शव है वो करनाल पहुंचा है और कुछी देर बाद उनका अंतिन संस्क करनाल पहुंचा है और अपने बच्चे को पर पैसे लगाए और इन लोगों नो बेजा बेजने के बाद जा गरीश के घ्रीस में जाके उसका मडर कर दिया यह मडर है यह महलाल जी भी कहते है मनोज जी और स्पीशाब भी कहते है यह बैंन ने मरवाया यह शिर्फ मैं उस अब किया जाएगा देख सकते हैं बेटा जो है अपने परिवार की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए विदेश गया था ग्रीश गयाते लेकिन वहां पर बहनी अजयंटियों को साथ मिलकर अपने भाई की हर्त्य करवा देती है और बेटे के शब को करना नमगाने के लि को ही इस विसके मामने को भी ले तो परिवार के लोग रोते विलगते हुए नजर आ रहे हैं जी हाँ बेटा परिवार की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए दिदेश गया था लेकिन आज मोत के कई महिनों के बाद उसकी जो लास वो यहां पर पहुची है और अब कुछी देरे बाद बेटे का अंतिम स प्रो रोकर बुरा हाल है हमारी अब से अपील रहेगी जितने भी लोग इस खबर को देखें वो इसे जाए परिवार नाल मिला था पुलिस प्रशाशन ने की कहना जोगे प्रशाशन दा शुक्री आदा करना चाहां गई पर धन्यावाद करना चाहां गई जो तिन्नु एन देख सकते हैं किस तरीके से परिवार के लोगों का रोरोकर बुरा हाल है महिलाई विलाप करती नजर आ रहे हैं बेटे की लास मोत के कई महिनों के बाद करनाल पहुंची है और अब उनका अंतिय मुझार किया जाएगा लेकिन आप देख सकते हैं किस तरीके से महिलाओं का रोड़ वुरा हाल है मा की जो हलत है आप देकर अलाजा लगा सकते हैं किस तरीके से मा के उपर दुखों का पहाड तूट चुका है जी हां मा के उपर दुखों का पहाड तूट चुका है बेटे की लास मोत के कई महिनों के बाद करनाल पहुंची और आप देख सकते हैं किस तरीके से महिलाएं यह पर विलाब करती हुई नजर आ रही है